जो यमना के आसपास के दो लाइंग एरिया थे वहां पे पानी आ जाने की विज़े से कई लोगों के घरों में पानी घुसकिया उन लोगों के लिए दिल्ली सरकार ने अलग-अलग जगाओं पे बहुत सारे रिलीफ कैंप्स लगाई है छे जिले प्रभावित दिल्ली के अं कोशिश ही की गई है कि अगर पास में कोई स्कूल या धरमशाला है तो वहां पे रिलीफ कैंप्स लगाएं थाकि टॉइलेट्स का पानी का वहां पे अंदर इंतजाम हो सके अभी हम लोग यहां एक स्कूल में खड़े हैं जहां पे अंदर एक रिलीफ कैंप लगाया गया ह तो यमना बाजार जो जहां पे पानी गुस गया वहां के कई सारे लोग यहां आई हुए हैं तो पानी गुस जाने के वज़े से पता रहे हैं पानी अचानक आया था और घरों में घुस गया और काफी समान बह गया लोगों का तो एक तो कईयों के कागस बह गए गए आधा दे दी जाएगी और मैं वहां पर उस एरिया के अंदर कीचड़ बहुत जादा है तो मिट्टी डलवा के उसको कीचड़ को ताकि वो ड्राई हो सके और एक कोई तरीका निकाल रहे हैं कि अगर बाड़ प्रभावित लोग जो हैं जिनका सब कुछ बहे गया उनको कोई हम एड कोना ऄंगो लीकर कि मेंट्रेंश का पांच साल से पैसा नहीं दिया गया है यह ब्लात बेना खालो कि वह पांचों गेट नहीं खुल रहे मीडिया में इतना जादा उठा तो अब वह कोई ना कोई भाना कोई ढूंड रहे हैं लेकिन यह आपस में वह करने का वह नहीं है मैंने अभी भी पता किया है सौरब भार्दवाज ने पता किया था उन्होंने मुझे बताया कि यह से निकालने की कई जगे जल्दी भी हो रहा है कई जगे थोड़ा समय भी लग रहा है अब जो पानी का स्थर है वो टू हंड़ेड और फाइव पॉंट नाइन तक आ गया है और हम जानते हैं कि 208.67 तक पहुंच गया था तो पानी जैसे जैसे धीरे नीचे जा रहा है वैस है है वैसे जिन्दीगी जो है वो नौर्मल होती जा रही है कई लाकों से पानी निकल गए है कहीं लाक हिस लाकश राकों में पानी बचा है वो भी नियदी साफ है आपांक इस मेंडम पारटी करेंगे तो इस चास्तिंक लिएवार तो अगलोर सब्सक्राइब करें वह बेल आइकान दबाना न भूलें